हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू एंजेई के चैनल फ्रेंट्स, आज हम बनाने जा रहे हैं स्टॉबरी मॉक्टेल दैसा की आप जानते हैं, स्टॉबरी का सीजन है और ये बहुत ही हेल्दी होता है हम सब के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं इसके इंग्रीडेंट्स है, स्टॉबरी के पीसेज, 10-15, स्प्राइट, पाउडर चुगर, 2 टेबल सोन फ्रेंट्स, इसके लिए हमने एक मेक्सी का जार ले लिया है जिसके अंदर मैं स्टॉबरी को अपने चोटे-चोटे पीसेज में काट लोंगे मैंने स्टॉबरी के चोटे-चोटे पीसेज काट लिये हैं अब इसमें हम पाउडर शुगर डाल देंगे पाउडर शुगर डालने के बाद इसे हम ग्राइन कर लेंगे ग्राइन करते हैं मैं भ्यान रखेंगे कि आप इसमें बहुत हलका सा ग्राइन कीजिए ताकि हमारे स्टॉबरी के चोटे-चोटे चंक उसमें रहें इसी का मज़ा आएगा हमारे ड्रेंक में अब हम इसकी प्रिप्रेशन करेंगे मैंने एक ग्लास ले लिया है उसके मन अंदर मैं इस तरीके से स्टॉबरी का थोड़ा सा ख्रश लगा दूगी आप कोई भी ग्लास ले लिजे ज़रूरी नहीं आपको सेम ग्लास लेना है और पाउडर शुगर को इस तरीके से प्लेट में लेके उसके एज़ेस में लगा देना है आप देखे मैं इसको किस तरीके से एज़ेस पे लगा रहे हूँ अब इसके अंदर हम अपना स्टॉबरी का क्रश डालेंगे टू टेबल स्पून स्टॉबरी का क्रश डालने के बाद इसमें हम अपना स्प्राइट डालेंगे आप थोड़ा ध्यान रखिए, स्प्राइट को धीरे धीरे डालिए ताकि वो बाहर ना आ जाए हमारे एज़स से और इसको अब हम डेकुरेट करेंगे एक स्टॉबरी के साथ और इसका मज़ा लेंगे ठंड़ ठंड़ा हमारा स्टॉबरी मॉक्टेल एकदम रेड़ी है सर्फ करने के लिए चलिए इसका मज़ा लीजे इस मौसम में सब्सक्राइब कीचे हमारे यूट्यूब चैनल डिश आफ दे डे को ताकि आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सके ओल दोस्तों बेला इकम को तुब आना पूले